Hello guys, welcome to Bangloo Engineers. Water resources department MP sub engineer के DOCUMENT VERIFICATION almost ख़त्म हो गए हैं। आज सिक्सटीन्थ है, तो आज लास्ट इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वालों का DOCUMENT VERIFICATION है। तो अब इस जो तीन दिन चला है, इससे आउटकम क्या निकला है, कौन कौन से किस तरीके की चीज़ें हो रही है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लग रहे हैं, किस किस पे रिजेक्ट हो रहे हैं, किस पे किस पे रिजेक्ट नहीं हो रहे हैं, तो ये सारे आउटकम को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जिससे होगा ये कि अभी जो बाकी जितने सारे बचे हुए डिपार्टमेंट्स हैं उनका जब भी डीवी होगा तो हमें शुरू से एक आइडिया रहेगा कि हाँ इस तरीके की चीज़ें होती हैं। पर एक चीज़ है कि जो चीज़ें यहाँ पर WRD में हुई है, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि सारे डिपार्टमेंट में सेम चीज़ें हो। जो डॉक्यूमेंट यहाँ लगे हैं हर डिपार्टमेंट में यही डॉक्यूमेंट लगे। हो सकता है कि किसी में एक्स्ट्रा लगे, किसी में कम लगे, बट ये जो होता है, जो नोटिस आया था, जो पीडीएफ आई थी WRD की, तो उसमें जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट लगी हुई थी, लगभग लगभग हर डिपार्टमेंट में ये लिस्ट कॉमन होती है। एक दो डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा हो जाता है, एक दो डॉक्यूमेंट कम हो जाता है, बट ये लिस्ट लगभग कॉमन होती है। और WRD में भी यही चीज़ हुई थी कि जो जितने लिस्ट में कहा गया था उतने ही डॉक्यूमेंट उन्होंने मांगे हैं। So for the future reference, बाकी डिपार्टमेंट्स वालों के लिए हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि क्या क्या आउटकम निकल रहे हैं WRD का जो टीवी हुआ है उससे। तो सबसे पहला पॉइंट है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगे हैं। तो देखिए, जो मैंने लास्ट वीडियो बनाया था उसमें जो जो भी डॉक्यूमेंट्स का बताए थे मैंने, जो कि WRD का जो डीवी का नोटिस आया है उसकी जो पीडीएफ है उसमें है, तो वही एग्जैक्टली वही डॉक्यूमेंट लगे, उसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट नहीं लगा। हाँ, अगर कोई संविदा वाला है तो उसको फिर रेजिग्नेशन, एक्सपीरियंस, वो वो चीज़ें, अगर आप कहीं से जॉब करके आ रहे हो तो उसके लिए एनओसी, तो ऐसे एडिशनल डॉक्यूमेंट्स लगे हैं। अगर आप आपका एम टेक हो चुका है तो एम टेक की मार्कशीट्स वगैरह। तो शुरू से डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको सीक्वेंस में इस तरीके से लगाना था WRD में कि सबसे पहले टेंथ का, फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट, फिर उसके बाद आपका डिप्लोमा अगर है तो डिप्लोमा, इंजीनियरिंग है तो इंजीनियरिंग में जैसे first second third fourth, first से एट तक की ऐसे सीक्वेंस में मार्कशीट, उसके बाद आपका डिग्री सर्टिफिकेट, उसके बाद आपका डोमिसाइल यानी निवासी, उसके बाद आपका जाति शपथ पत्र, मेडिकल बोर्ड से जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो, और उसके बाद अनुप्रमाणन फॉर्म, और उसके बाद जो है आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी। तो ये डॉक्यूमेंट सारे लगे थे WRD में, क्योंकि जो नोटिस आया था उसमें यही सब लिखा हुआ था। इसके अलावा एडिशनल चीज़ें कुछ कुछ लगी, जैसे कि जो संविदा वाले हैं उनका एक्सपीरियंस, रेजिग्नेशन वगैरह वगैरह। एम टेक अगर आपका फुल है तो आप बीच में एम टेक की मार्कशीट्स भी लगा सकते हो। दो फ़ोटो लगे थे, फ़ोटो के पीछे नाम लिखवाया गया था, और वो फ़ोटो जो आप फ़ोटो कॉपीज़ ये नेक्स्ट पॉइंट जो है वो कितने सेट फ़ोटोकॉपी करके ले जाना है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स के दो सेट फ़ोटोकॉपी करके ले जाना था। पहले सेट में जो था अनुप्रमाणन, शपथ पत्र और मेडिकल जो था वो ओरिजिनल लगाना था और दूसरा जो सेट था उसमें इनकी भी फ़ोटोकॉपी लगानी थी। दो सेट, दो फ़ोटोज़ फ़ोटोज़ के पीछे नाम। तीसरा पॉइंट है कि सेल्फ अटेस्टेड या किसी अधिकारी से अटेस्टेड। तो देखिए प्रमाणित का मतलब तो ये था कि अधिकारी से अटेस्टेड, बट अगर आप किसी गजेटेड से या जो भी सात आठ लिखे थे उसमें से किसी से अटेस्टेड करवा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करवा सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। सेल्फ अटेस्टेड लिख के अपना सिग्नेचर कर देना वॉज़ इनफ। तो बाकियों में भी अगर ऐसी चीज़ आती है तो मेरे ख्याल से ये चीज़ चलेगी कि आप सेल्फ अटेस्टेड लिख के अपना सिग्नेचर कर दीजिए तो वो चल जाएगा, क्योंकि उनको अटेस्टेड ही कराना है तो उनके पास भी काफ़ी सारे लोग रहते हैं जो अटेस्टेड कर सकते हैं। तो उसमें ऐसा कोई इशू भी नहीं बनाया उन्होंने कि गजेटेड से ही अटेस्टेड चाहिए। चौथा चीज़ है कि मेडिकल सर्टिफिकेट। तो देखिए मेडिकल सर्टिफिकेट का ऐसा है कि मेडिकल बोर्ड से बना हुआ, जिला मेडिकल बोर्ड का बना हुआ मेडिकल सर्टिफिकेट ही चाहिए था उनको। अब कई लोगों ने क्या किया कि नॉर्मल सा, क्योंकि मेडिकल बोर्ड से मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं बन पाया क्योंकि जो टाइम दिया था वो बहुत कम था, तो कई लोगों ने नॉर्मल जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से नॉर्मल फिटनेस सर्टिफिकेट बना लाया, तो वो उन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं करा है। दूसरी चीज़ कि जिन लोगों ने मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं दिया उनके लिए, तो उनके लिए ये चीज़ थी कि उनको एक अंडरटेकिंग लिख के देना पड़ा कि हम पंद्रह या बीस दिन में मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो अनिवार्य रूप से जमा कर देंगे। तो अगर आपके पास मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं था तो इन्होंने जो है वो लिखित में ले लिया कि पंद्रह दिन में आप जमा कर दीजिए, तो बच्चे जो है मेडिकल सर्टिफिकेट बना के पंद्रह दिन में वापस भोपाल वही ऑफिस में जाके जमा कर सके। तो मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं बन पाया तो उससे भी कोई इशू नहीं हुआ। पाँचवीं पाँचवीं चीज़ है अनुप्रमाणन फॉर्म। <clears throat> तो अनुप्रमाणन फॉर्म पे मैं एक और वीडियो बनाऊंगा डिटेल में कि इसको फिल कैसे करना। तो इसमें देखिए वैसे भी ऑलरेडी यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है उसके रिगार्डिंग। तो अनुप्रमाणन फॉर्म का आ, कई लोग ये बोल रहे थे कि दो कॉपीज़ करके फिर दोनों पे अटेस्टेड करवाना है क्या, तो ऐसा कोई रिक्वायर्ड नहीं था वहाँ पे। एक कॉपी, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि एक कॉपी प्रिंट कराई है उस पर पूरा लिख के और जो लास्ट पेज है वो गजेटेड से साइन करवा के गजेटेड से साइन करवा के आप उसकी एक सेट की फ़ोटोकॉपी करके दूसरे में लगा सकते थे। तो अनुप्रमाणन फॉर्म हमें एक ही ले जाना था। अनुप्रमाणन फॉर्म पे फ़ोटो लगाना है या नहीं लगाना, ये कुछ लोगों का डाउट था। तो देखिए जैसे कि वहाँ पे चार पांच लोग बैठे हुए थे, तो उसमें से कोई ये बोल रहा था कि आप अनुप्रमाणन पे फ़ोटो स्टेपल करके लाइए, और बाकी जो डीवी देख चेक कर रहे थे डॉक्यूमेंट्स वो कुछ बोल रहे थे कि आप फ़ोटोज़ जो है वो फ्रंट में जो आपका फ़ोटोकॉपी सेट है उसके फ्रंट में लगा दीजिए। तो फ़ोटो आप शुरू से लगा के ना ले जाएँ, वहाँ पे अगर वो बोलता है कि अनुप्रमाणन में लगा दे तो वहाँ पे स्टेपलर भी होता है उनके पास, तो अनुप्रमाणन में फ़ोटो लगा दे, अदरवाइज़ जो है वो सेट के जो है फर्स्ट में आप दो फ़ोटो लगा सकते हैं।
नेक्स्ट जो है वो शपथ पत्र। तो शपथ पत्र का फॉर्मेट जो है वो जो डीवी आया था, डीवी का नोटिस आया था उसमें दिया हुआ था। उसमें हमको करना ये है कि जो शपथ पत्र का फॉर्मेट दिया है उसको टाइप करा के एज it is सौ रुपये का जो स्टाम्प था उस पर प्रिंट करवाना था। लास्ट टाइम में मैंने बोला था कि सौ रुपये का मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो पचास पचास के आप दो कर सकते हैं। तो उसको टाइप करा के आपको जो है स्टैम्प पे प्रिंट कराना है और उसके बाद उसमें जो है अपनी डिटेल वगैरह, डिटेल आप जो है वो उसमें डायरेक्ट प्रिंट करा सकते हैं, बस सिग्नेचर वगैरह छोड़ दीजिए, सिग्नेचर आप पेन से कर सकते हैं। बाकी डिटेल जब आप उससे टाइप टाइप कराएंगे तो जहाँ पे भी जैसे नाम के सामने स्पेस लिखा हुआ है तो आप अपना नाम वहाँ पे टाइपिंग में ही लिखवा लीजिए और उसको प्रिंट करा लीजिए। उसके बाद जो साइन वाला और डेट वाला जो भी नेम वाला नीचे वाला स्पेस है तीन लाइन, उसको छोड़ के बाकी सब आप पूरा अपनी डिटेल्स फिल कर सकते हैं उसमें। अगली चीज़ है other state candidate allowed और नॉट. तो देखिए, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में जो है ना ही रोज़गार पंजीयन मांगा गया था, ना ही एमपी का समग्र आईडी जो भी है वो कुछ भी नहीं मांगा गया था। तो वहाँ पे बस एमपी के है नहीं है उसके लिए एड्रेस प्रूफ था और उसके बाद डोमिसाइल मांगा गया था। तो जितने मैंने लोगों को देखा है तो अदर स्टेट वालों को, तो अदर स्टेट वालों को एक्सेप्ट कर लिया गया है। उनका डोमिसाइल जो है जहाँ का भी हो वहाँ का डोमिसाइल आप ले जाइए, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। At least for W R D. W R D में अदर स्टेट वालों के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, सारे अदर स्टेट वालों को एक्सेप्ट कर लिया गया है। डोमिसाइल भी जो है वो उनका जो है वो दिखाना पड़ेगा, बट हाँ दिखाना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि आप बिना डोमिसाइल के जा रहे हैं। आप यूपी के हैं, आप बिहार के हैं, जहाँ के भी आप अपना डोमिसाइल लेके जाए। दूसरी चीज़ ये है कि अदर डिपार्टमेंट, तो अदर डिपार्टमेंट का अभी कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि WRD का जो लिस्ट मांगी गई थी उसमें डॉक्यूमेंट्स की जो लिस्ट बताई गई थी उसमें रोज़गार पंजीयन नहीं था और उन्होंने रोज़गार पंजीयन देखा भी नहीं है। तो इस हिसाब से अदर स्टेट वालों के लिए वैसे ही कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि वो रोज़गार पंजीयन मांग ही नहीं रहे थे। बाकी डिपार्टमेंट्स का आप देखते हैं कि अगर बाकी डिपार्टमेंट में रोज़गार पंजीयन मांगा जाता है तो फिर क्या होता है। बाकी एटलीस्ट WRD में अदर स्टेट का कोई भी बंदा बाहर नहीं हुआ है सिर्फ इस वजह से कि वो अदर स्टेट से है। इस, इस तरीके का कोई भी केस अभी तक नहीं आया है। अगला पॉइंट है कि संविदा ट्वेंटी क्या हुआ। जो लोग संविदा ट्वेंटी फाइव ईयर एक्सपीरियंस वाले से एंटर हुए थे, जो भी फ्रेशर्स थे, तो उनके लिए तो मैं शुरू से बोल रहा हूँ कि थोड़ा सी दिक्कत है, मुश्किल होगा आपका। तो जैसे कि WRD में भी उनको बार बार अनाउंसमेंट भी करी गई थी कि जिनके पास भी पाँच साल से कम का अनुभव है उन लोगों को हम प्रमाणित नहीं करेंगे, उनका वेरीफाई नहीं करेंगे हम लोग। तो सीधी सी बात है कि जो फ्रेशर्स है संविदा ट्वेंटी से गए हैं उन लोगों का DOCUMENT VERIFICATION तो नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट जो है वो प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट। तो कई लोगों के साथ दिक्कत ये थी कि प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट लेके गए थे, उनके पास ओरिजिनल डिग्री नहीं थी, भले ही उनकी डिग्री जो है 2018, 19, 20 में हो चुकी थी, अभी तक भी उनके पास जो है वो सिर्फ प्रोविजनल डिग्री ही थी। तो उस केस में हुआ ये था कि तो उस केस में ये हुआ है कि लोगों को बोला गया है कि आप अपनी ओरिजिनल डिग्री की फ़ोटोकॉपी ला के जमा कराइए यहाँ पे, पर कोई अंडरटेकिंग नहीं लिखवाया गया है। तो अंडरटेकिंग नहीं लिखवाया गया है मतलब बहुत ज़्यादा सीरियस नोट पर नहीं है कि नहीं आपको बिल्कुल करना ही है दस पंद्रह दिन में, अदरवाइज़ आपका कैंडिडेचर कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो हाँ आपके पास अगर डिग्री है ओरिजिनल तो आप ले जाइए, और प्रोविजनल भी डिग्री है तो कोई दिक्कत नहीं है। बट अभी तो जैसे टाइम है बाकी डिपार्टमेंट के लिए भी, तो आप कोशिश करें कि अपनी जो डिग्री सर्टिफिकेट है वो मिल जाए। तो प्रोविजनल डिग्री भी होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना है उससे। दसवां पॉइंट है कि फ़ोटो एप्लीकेशन फॉर्म वाला चलेगा क्या आप ले जाएंगे तो। तो देखिए फ़ोटो उसमें लिखा था कि जैसे नोटिस था उसमें तो लिखा था कि आपको लेटेस्ट फ़ोटो होना चाहिए, और लेटेस्ट फ़ोटो तो वही है जैसे लास्ट वीडियो में भी कहा था कि अगर आपके अभी के फेस में चेंज नहीं हुआ है बहुत ज़्यादा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप कभी कभी फ़ोटो ले जाइए। एग्जैक्टली जो फॉर्म फिलिंग वाला फ़ोटो है वो रिक्वायर्ड है क्या, तो नहीं, आप कोई सा भी फ़ोटो ले जा सकते हैं, कलर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आप कोई सा भी ले जा सकते हैं। नेक्स्ट है नाम में गलती है। अगर आपके नाम में गलती है तो एक्चुअली क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों का DOCUMENT VERIFICATION था WRD में, तो कई बार ऐसी चीज़ें हुई है कि वो नोटिस नहीं कर पाए कि हाँ ये गलती है, क्योंकि आप खुद ही जब दूसरे के किसी के डॉक्यूमेंट उठा के देखते हैं तो पहली नज़र में बहुत मुश्किल होता है बहुत छोटी-छोटी गलतियाँ जो है वो नोटिस कर पाना। तो अगर आपको लग रहा है कि वो गलती नोटिस हो सकती है तो आप सीधी सी बात है पचास रुपये के स्टैम्प पे एक एफिडेविट बनवा के ले जाइए, वो सेफ़ रहेगा अगर कोई गलती है आपके नाम में तो। बाकी इससे कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है कि नहीं मुझे निकाल देंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एफिडेविट साथ में सेफ्टी के लिए ले जाइए, उससे कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है अगर मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्स में नाम सही हो के बस एक दो में गलती है तो। अगला जो पॉइंट है वो है एड्रेस अलग-अलग है आपका अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स पर। तो देखिए अगर आपका एड्रेस अलग-अलग है अलग-अलग डॉक्यूमेंट में तो बेसिकली आपका मेजर डॉक्यूमेंट्स में सही होना चाहिए, जैसे डोमिसाइल है, आधार कार्ड है, जो कास्ट सर्टिफिकेट है वहाँ पे सही होना चाहिए। और अगर आपका करंट एड्रेस मतलब फ़िलहाल हाल फ़िलहाल में ही चेंज हुआ है तो उसके लिए भी अगर डॉक्यूमेंट से मैच नहीं हो रहा है, एक आध में किसी में चेंज है, तो उसके लिए आप उसके लिए भी सेम एफिडेविट बना के ले जा सकते हैं कि हाँ मेरा करंट एड्रेस वगैरह वगैरह ये है और मैं यही रहता हूँ और ये दोनों मेरे ही एड्रेस है करके, तो ये चीज़ कर सकता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में अलग-अलग एड्रेस दिया हुआ है तो। और बहुत ज़्यादा अगर आपके सात आठ डॉक्यूमेंट में छः चार पाँच एड्रेस है तो वो प्रॉब्लम कर सकता है। मुश्किल से दो ही एड्रेस होने चाहिए, अगर वो भी अगर आपका कोई करंट है आपने हाल फिलहाल में डॉक्यूमेंट्स में चेंज करा है तो। अगर तीन चार एड्रेस हो रहे हैं आपके अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स में तो that will create, that can be create a problem.
नेक्स्ट पॉइंट, फॉर्मल्स में जाए तो ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, फॉर्मल्स में जा सकते हैं। देखिए प्रोफेशनलिज्म दिखना चाहिए आपके अंदर, तो आ, मतलब मैं कहना चाहूँगा कि आप फॉर्मल्स में ही जाए। बाकी तो कुछ लोग ट्रैक सूट में भी पहन के आ गए थे DOCUMENT VERIFICATION कराने, तो इट्स योर चॉइस, वहाँ पे कोई आप ज्वाइनिंग तो लेने जा नहीं रहे हैं, बट फॉर्मल्स में आप जा सकते हैं। अगला जो पॉइंट है, ज्वाइनिंग लेटर मिला या नहीं मिला डी WRD वालों को। तो WRD वालों को ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिला है क्योंकि बहुत सारे लोग थे, चार दिन डीवी चलना था। अब किसी किसी डिपार्टमेंट में ये हो सकता है कि एक जैसे दस पंद्रह लोग हैं, बीस लोग हैं, पचास लोग हैं, एक ही दिन में डीवी हो जाए तो हाँ उनको मिल सकता है ज्वाइनिंग लेटर, जैसे जहाँ पे कम पब्लिक है। बट WRD जो था उसमें बहुत सारे लोग थे, तो अभी ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिला और ना ही कोई अलग से कुछ मिला है कि हाँ आप आके डीवी करा के चले गए हैं। उनका एक रजिस्टर है, वहाँ पे सील साइन आपकी हो जाएगी, साइन हो जाएगी आपकी, और उनने जो DOCUMENT VERIFICATION कर रहे हैं उनके फॉर्मेट में जो है वहाँ पे भी आपकी साइन हो जाएगी। तो बस दो जगह साइन हुई, आपका होम डिस्ट्रिक्ट पूछा गया वहाँ पे, और बाकी एडिशनली आपको ऐसे कुछ नहीं मिला है कि आप डीवी करा के चले गए हैं या फिर आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो यही सारी चीज़ें थी WRD की डीवी से जो हम लोग फ्यूचर रेफरेंस के लिए सीख सकते हैं कि भाई जो आगे वाले जो भी डिपार्टमेंट आने वाले हैं वो स्टूडेंट ये गलतियाँ ना करें, ये शुरू से इस तरीके से लेके चल जाए, ज़्यादा पैनिक ना हो कि इतनी छोटी छोटी गलतियों से दिक्कत हो जाएगी क्या वगैरह वगैरह। और अगर इन सारों में कोई पॉइंट मैं भूल रहा हूँ कि कोई चीज़ जो आपका डाउट है वो नहीं ले पाया हूँ, तो आप कमेंट कर सकते हैं इसमें, आप Telegram चैनल में मैसेज कर सकते हैं, आप पर्सनली भी कर सकते हैं। तो पर्सनली मैसेज Telegram पे कर सकते हैं। हो सकता है कि थोड़ा बहुत लेट हो, चार पाँच आठ छः घंटे, बाकी मैं रिप्लाई करता हूँ, मैं सारे मैसेजेस का रिप्लाई करता हूँ, तो आप बिल्कुल आपकी क्वेरीज डाउट्स पूछ सकते हैं। Thank you.